Hero motocorp के शेयरों में एक साल की सबसे बड़ी गिरावट, चेयरमैन पवन मुंजाल के घर क्यों पहुंची ईडी की टीम? मोटोकॉर्प शेयर्स। hero motocorp के शेयरों में मंगलवार को पिछले एक साल की सबसे बड़ी गिरावट देखने को मिली। कंपनी का शेयर 3.14% गिरकर 3,103 रुपये के भाव पर बंद हुआ। दिन के समय तो यह 5% तक टूट गया था। यह गिरावट hero motocorp के कई परिसरों पर ईडी की छापेमारी के बाद आई है। Hero MotoCorp shares. Hero MotoCorp के शेयरों में मंगलवार को पिछले एक साल की सबसे बड़ी गिरावट देखने को मिली। कंपनी का शेयर 3.14% गिरकर 3,103 रुपये के भाव पर बंद हुआ। दिन के समय तो यह 5% तक टूट गया था। खबर है कि hero motocorp के कई परिसरों पर प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी की छापेमारी चल रही है। इसमें कंपनी के चेयरमैन पवन मुंजाल का घर भी शामिल है। मामला अघोषित विदेशी करेंसी से हुआ बताया जा रहा है। इस पूरे मामले की शुरुआत दिल्ली एयरपोर्ट पर एक व्यक्ति की गिरफ्तारी से हुई थी। वित्त मंत्रालय के अंदर आने वाले विभाग डायरेक्टोरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस ने दिल्ली एयरपोर्ट से एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया, जिसके पास से अघोषित मात्रा में विदेशी करेंसी बरामद की गई थी। सूत्रों के मुताबिक जांच में इस व्यक्ति को hero motocorp के चेयरमैन पवन मुंजाल का करीबी पाया गया। मामले की आगे जांच के लिए ईडी के पास शिकायत दर्ज कराई गई। इसी के बाद ईडी ने prevention of money laundering act के तहत केस दर्ज करके मंगलवार को hero motocorp से जुड़े कई प्रेमिसेस पर छापे मारे। इसमें पवन मुंजाल का घर भी शामिल है। hero motocorp का इस मामले में आधिकारिक बयान आ चुका है। कंपनी ने स्वीकार किया है कि मंगलवार 1 अगस्त को उसके चेयरमैन पवन मुंजाल के आधिकारिक आवास पर ईडी की टीम पहुंची थी। कंपनी ने यह भी बताया कि उसके दिल्ली और गुरुग्राम के ऑफिसों में ईडी की टीम ने तलाशी ली। कंपनी ने कहा कि वह एजेंसी को जांच में पूरा सहयोग करेगी। हालांकि अभी ईडी का इस मामले में आधिकारिक बयान नहीं आया है। ईडी का बयान आने के बाद ही पता चल पाएगा इस पूरे मामले में विदेशी राशि कितनी है या वह कितने रुपए के घोटाले की जांच कर रही है। ईडी के बयान में अगर कुछ हैरान वाले तथ्य आते हैं तो इससे hero motocorp के शेयर दबाव में आ सकते हैं। ईडी से पहले इनकम टैक्स ने भी इस मार्च में कर चोरी के आरोप में hero motocorp के कई प्रेमिसेस पर छापे मारे थे। इनकम टैक्स की टीम भी पवन मुंजाल के घर पर गई थी। कंपनी पर उस समय बिना किसी जानकारी के करीब 1000 करोड़ रुपए से ज्यादा के खर्च को लेकर सवाल उठे थे।